टॉप थ्री का Companies in 2023, कार विक्री के लिहाज से 2023 अभी तक का सबसे शांदार साल रहा है क्योंकि साल के दौरान 41 लाग से ज़्यादा कारे विक्की हैं। कैलेंडर येर 2022 के मुकाबले कैलेंडर येर 2023 में कारों की थोफ बिक्री 8.3 प्रतिशत बढ़ी और 41.08 लाग यूनिट्स पर पहुंच गई। ऐसा तब हुआ जब बीते साल 2023 में वीकल्स की अवरेज कीमत बढ़कर 11.5 लाख रुपय पर पहुंच गई जो साल 2022 में 10.58 लाख रुपय थी। खेर चलिए आपको साल के दौरान सबसे ज़्यादा कारे बेचने वाली तीन कमपनियों के बारे में बताते हैं। इनमें मारुती टॉप पर है एक मारुती सुझुकी, देश की सबसे बड़ी कार बनाने वाली कमपनी मारुती सुझुकी ने 2023 में 20 लाख यूनिट्स की विकली के साथ अपना रिकॉर्ड बनाया, जिसमें 2.69 लाख यूनिट एक्सपोर्ट भी की गई हैं। कमपनी ने इसमें 7.76 लाख यूनिट्स के साथ क्रामीन बजार में सबसे ज़्यादा बिक्री दर्ज की है। कमपनी ने विकल बनाने वाली घरेलू कमपनी टाटा मोटर्स ने भी 2023 में शांदार बिक्री की है। इसने किसी कैलेंडर येर में अपना सबसे बड़ा बिक्री आंकरा हासिल किया। साल के दोरान टाटा मोटर्स ने कुल 5.53 लाख यूनिट की बिक्री की है। टाटा मोटर्स पैसेंजर वेहिकल्स लिमिटेड और टाटा पैसेंजर इलेक्रिक मोबिलिटी लिमिटेड के प्रबंध निदेशक शेलेश चंद्रा ने कहा कि 2023 में कॉमपेट एस्यूवी और हेच्बेक सेग्मेंट की पफोर्मेंस से कंपणी ने रिकॉर्ड बिक्री हासिल की है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।